हेलो बच्चों, welcome to Ganitank. क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप सब लोग? एक महीना बचा है सर, एक महीने से भी कम टाइम है, I know, और बोर्ड एग्जाम बहुत पास में आ गई है। थोड़ा फिक्र होने लग गया है सर, स्ट्रेस आने लग गया है। कुछ बच्चे कहते हैं सर डिप्रेशन हो रहा है। चलिए आज इस सेशन को, इस वीडियो को अच्छे से आखिर तक देखेंगे और जानेंगे कि हम क्या कर सकते हैं, कैसे हम जीरो से हीरो बन सकते हैं। सारी बातें धीरे-धीरे सब जानेंगे, एनालिसिस करते करते जाएंगे और क्या कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, सारे आंसर्स यहाँ मिलेंगे आपको। ठीक है, तो इसको आखिर तक करना, देखना, हाँ, ठीक से समझना। ओके बच्चों, तो जैसे मैंने कहा एक महीना भी नहीं 25 दिन है सर, और 25 दिन में भी काफ़ी कुछ बीच में आने वाला है, जैसे कि JEE मेंस का Phase 1 अटेम्प्ट आने वाला है। इसके अलावा प्रैक्टिकल एग्जाम्स आएगी, किसी की प्री बोर्ड आएगी, सर इंग्लिश की भी पढ़ाई करनी है, सर बायफोकल भी करना है, ज्योग्राफी भी करना है, बहुत कुछ है, राइट। तो एक एक करके अगर बात करूं, सबसे पहले JEE मेंस फर्स्ट अटेम्प्ट की बात करें बच्चों, बहुत सारे बच्चे अपने अगले 5-6 दिन गवा देंगे, वेस्ट कर देंगे, बस ये करके कि सर JEE मेंस का मेरा पेपर है थर्टीएथ को, ट्वेंटी नाइन्थ को, मैं उसके लिए कुछ पीवाईक्यूज कर लेता हूँ। इससे कोई फायदा नहीं होगा। JEE मेंस का सबको अटेम्प्ट देना है, मानता हूं मैं बात, सबको एक्सपीरियंस लेना है, और उसका सर थोड़ा कोटा भी होता है MHTCET के कॉलेजेस में, ये भी मैं मानता हूं। लेकिन बच्चों, जो बच्चे पूरे साल साल पढ़ाई करते हैं ना, उनका भी 95 परसेंटाइल आना बहुत टफ होता है। तो अगर आप अगले 4-5 दिन कुछ अलग कर लोगे, पीवाईक्यूज ट्राई करोगे, आप अपना समय बर्बाद करोगे। पिछले 14 ईयर्स से मैं JEE मेंस, JEE एडवांस के बच्चों को पढ़ा रहा हूँ, आखिरी 7 दिन में कुछ नहीं कर सकते। और अगर आपने कर भी लिया, 90 परसेंटाइल ला भी लिया, तो आपको जो कॉलेजेस चाहिए वो नहीं मिलेंगे इसके थ्रू, है ना। अगर आपको PICT, COEP ऐसे बड़े-बड़े कॉलेजेस में जाना हो तो वहां पर हमें 97, 96, 95 ऐसे परसेंटाइल लाना होगा, जो अगले 4-5 दिन में मुश्किल है। मतलब भगवान की कृपा हो, अगर आपके अच्छे लग गए लक, तो ही आपको उतना परसेंटाइल मिल सकता है। 5-6 दिनों को आप बर्बाद ना करें, आप फोकस रखिए अपना MHTCET और बोर्ड्स की तरफ ही। तो बच्चों, बहुत सारे बच्चे होंगे JEE मेंस फर्स्ट अटेम्प्ट के लिए क्या करूं, आखिरी 7 दिन बचे, 5 दिन बचे, कुछ मत करो, आप अपना फोकस से MHTCET और बोर्ड्स करते रहो, वो अच्छा करो, और उसके लेवल के कुछ क्वेश्चंस आ जाएंगे, इजी क्वेश्चंस कुछ आ जाएंगे, वो अच्छे से सॉल्व करके आओ। ये एग्जाम हम एक एक्सपीरियंस के लिए दे रहे हैं, है ना। 90 परसेंटाइल ला के भी कोई फायदा नहीं होगा, ये ध्यान रखिए। ठीक है, दे रहे हैं, 90 परसेंटाइल आना चाहिए, वो सब बात बराबर है, लेकिन हमारी एग्जाम्स को तैयारी करते रहना है, क्योंकि यहाँ से एक एक दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। सर प्रैक्टिकल वाला दिन तो पूरा वेस्ट होगा? बिल्कुल नहीं होगा। प्रैक्टिकल्स के लिए आपको 3 से 4 घंटा जाना होगा कॉलेज, है ना, उससे ज्यादा नहीं। किसी को 2 घंटा ही जाना पड़े, हाँ, किसी का एक ही दिन में तीनों प्रैक्टिकल्स हो तो ठीक है, तो 3-4 बार जाना पड़ेगा।
लेकिन हाफ ऑफ डे, तो बाकी का हाफ डे मैं यूटिलाइज करूंगा, ये खुद से बोलना है। ऐसे नहीं कि कॉलेज चला गया, वह गप्पे लगा लिए, बहुत सारे फ्रेंड्स के साथ बैठ गया, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। प्रैक्टिकल्स वाले दिन, प्री बोर्ड वाले दिन मैं सारे जो है यूटिलाइज करूंगा पढ़ाई के लिए, है ना। यस। और लैंग्वेज की बात करें तो लैंग्वेज के लिए दो स्ट्रेटजी होती है। मुझे लगता है लैंग्वेज की पढ़ाई मतलब इंग्लिश की पढ़ाई या आपका हिंदी मराठी हो उसकी पढ़ाई या ज्योग्राफी हो किसी का या IT हो, आप रोज आधा एक घंटा कर सकते हैं। इंग्लिश आप रोज सोने से पहले आधा घंटा थोड़ा थोड़ा पढ़ सकते हैं, आज से ही शुरू कर सकते हैं। अभी तक नहीं किया तो आप करना पड़ेगा भाई, अगर अच्छे परसेंट लाना है बोर्ड्स में, जो कि इंपॉर्टेंट भी है। क्यों इंपॉर्टेंट है आपको पता है ना, बहुत सारे कॉलेजेस में क्राइटेरिया है, है ना। यस, कहाँ आई आई टीज़ में है 75 परसेंटाइल परसेंट के ऊपर आना चाहिए। फिर उसके बाद में बीटसैट में भी क्राइटेरिया है, हाँ, और भी कहीं कॉलेजेस में जाना हो। इसके अलावा क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स अगर मैं हायर स्टडीज़ के लिए जाऊंगा कभी आगे आउट ऑफ इंडिया तो वहां भी लगते हैं। प्लेसमेंट्स में भी जब आप प्लेसमेंट्स में बैठते हो तो वहां पे भी आपके क्लास ट्वेल्थ के मार्क्स एक मिनिमम 60-70% होने चाहिए, अदरवाइज बहुत आपको दिक्कतें होती है, है ना। यस सर, क्या दिक्कतें होती है सर? थोड़ा इंप्रेशन खराब होता है, कहीं कभी कभी क्राइटेरिया होता है कंपनीज का कि हम 60 के नीचे वालों को नहीं बैठने देंगे। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखते हुए बोर्ड्स की तैयारी पे भी फोकस करना है और उसके लिए लैंग्वेज भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आप रोज आधा घंटा अभी तक नहीं किया आज से कर सकते हो, है ना। यस सर। इसके अलावा जब मैं अपना स्केड्यूल बनाने की बात करूंगा, स्ट्रेटेजी बनाने की बात करूंगा, दो बातें मुझे याद रखनी है। एक है टाइम टेबल, कि हमारा टाइम टेबल कैसा है भाई, स्मार्ट अप्रोच रखना है कि नहीं। हमारा टाइम टेबल देखिए, ट्वेंटी फर्स्ट फेब को इंग्लिश है। अगर ट्वेंटी फर्स्ट फेब को इंग्लिश है तो मैं प-, चार पांच दिन तो इंग्लिश की तैयारी करूंगा ही ना। यस, तो मैं सिक्सटीन्थ फेब से ट्वेंटी फर्स्ट फेब यहाँ इंग्लिश ज्यादा पढ़ूंगा, तीन तीन चार चार घंटे, और आखिर के दो तीन दिन तो पूरा ही दिन सिर्फ इंग्लिश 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 करूंगा कि पेपर कैसे होता है, क्या लिखना होता है, फॉर्मेट कैसे है, मैं कैसे लिखूंगा, सारा ऐसे वो लेटर राइटिंग ये वो जो भी है सारा आप ग्रामर वगैरह वो सब चेक करना स्टार्ट करेंगे, है ना। मेरे ख्याल से पूरा साल तो बहुत कम लोग करते हैं। उसके अलावा नेक्स्ट पेपर देखेंगे तो यार बीच में किसी का अगर मराठी हिंदी है तो वो यहाँ पे बीच में होगा बाईस तेईस को, अदरवाइज हमारे पास फिजिक्स के लिए अच्छा गैप है। ये चीज़ हमें ध्यान में रखनी पड़ेगी कि चलो फिजिक्स के लिए छः दिन का गैप है, है ना। उसके बाद अगर हम देखें यहाँ सिर्फ और सिर्फ डेढ़ दिन का गैप, हाँ यस, फिजिक्स के बाद केमिस्ट्री, तो मुझे केमिस्ट्री को पहले से स्ट्रांग रखना होगा। मतलब अभी मैं जब पढ़ाई की बात करूँ तो केमिस्ट्री ज़्यादा होना चाहिए मेरा, है ना। और केमिस्ट्री के बाद अगर जिसका मैथ्स है, मैथ्स के लिए भी सर एक डेढ़ दिन का ही गैप है। ट्वेंटी नाइन के बाद सीधा एक मार्च आता है बेटा, है ना, याद है ना आपको, फेब में थर्टी वट्टी नहीं होगा, तो यहाँ पे भी डेढ़ दो दिन का ही गैप है। तो मुझे केमिस्ट्री और मैथ्स थोड़ा ज़्यादा स्ट्रांग करके रखना होगा क्योंकि इनके गैप्स ही नहीं है। है कि गैप्स? बिल्कुल भी गैप्स नहीं है सर, ओके। और जिनका बायो है तो बायो के लिए चार दिन, या फिर अगर आपका मैथ्स नहीं है तो वी हैव बायो के लिए पाँच छः दिन का गैप है भाई। तो ये गैप्स कितनी है, किसको ज़्यादा स्ट्रेस देना है, किस पे ज़्यादा तैयारी करनी है, यह भी ध्यान रखना है। फिर सर उसके बाद में देखो बायफोकल और ज्योग्राफी, इनके लिए तो काफ़ी टाइम है।
जिनका बायफोकल है उनका ज्योग्राफी नहीं होगा, जिनका है ना तो पता है आपको I T Y T ये सारी चीज़ें देख लेना आप। तो यहाँ पे टाइम है तो यहाँ पे हम कवर कर सकते हैं बाकी के सब्जेक्ट्स, है ना। यस सर, दो तारीख के बाद भी रोज एक एक दो दो घंटा करेंगे तो हो जाएगा कवर, I agree. मतलब हमें ज़्यादा फोकस जो है इन पे ही करना है। और जो बच्चे JEE के लिए पढ़ाई कर रहे थे या जो बच्चे सीईटी के लिए थोड़ा ठीक ठाक पढ़ाई कर रहे थे, उनके फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स तो यार ठीक ठाक होंगे, एटलीस्ट न्यूमेरिकल्स, हाँ, जो कि आपको एक सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तो आराम से दे सकता है, जो ठीक से पढ़ कर रहे होंगे पढ़ाई, है ना। पूरे साल आपने अगर थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत करी है ठीक ठाक पढ़ाई, उनके लिए कह रहा हूँ। चलो हाँ, तो सर ये टाइम टेबल मैंने ध्यान रखा क्योंकि इसको सोचते हुए ही हमारा आगे का स्केड्यूल बनेगा। ओके, तो मुझे दिख रहा है फिजिक्स में मेरे पास ज़्यादा टाइम है, लेकिन फिजिक्स टफ भी बहुत लगता है, है ना, ये भी बात बराबर है, ज़रूरी है समझना, ठीक है ना सर। हाँ, अब ये चीज़ हमने ध्यान रखी। और एक और चीज़ क्या ध्यान रखनी है कि यार मेरी पढ़ाई अभी कितनी हुई है, एक्चुअल पढ़ाई मेरी अभी कितनी हुई है, ये रियलिस्टिक बात आपको समझनी चाहिए। यहां मैं तीन कैटेगरी में बात करूंगा। एक ऐसे बच्चे जिनका बिल्कुल पढ़ाई नहीं हुआ, सर सर हम सच में सोए थे आज तक, आज जगह है, अब कुछ करके दिखाएंगे, ऐसा मन है, है ना। यस, ये पहले कैटेगरी वाले बच्चे। तो जो भी पहले कैटेगरी वाले बच्चे, इसको मैं ए कैटेगरी कह देता हूं। ओके, ये ए कैटेगरी वाले बच्चे जिनका कुछ भी नहीं हुआ और उन्हें पता है सर मैं आज से अगर स्टार्ट करूंगा मुझे साठ परसेंट लाना है, बस मुझे सिक्सटी क्रॉस करा दो सर, ऐसा जिनका मन है। और यही होना चाहिए ना, आज से अगर आप डायरेक्ट नाइन्टी बोलोगे तो यार फालतू हुआ ना आपका, आपका जो सोच है वो एकदम ऐसा होना चाहिए कि सर रियलिस्टिक बात करते हैं, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट कैसे आएंगे, क्योंकि मैंने आज तक बिल्कुल पढ़ाई नहीं करी है ना, मैंने ना सीईटी के वक्त करी ना JEE के लिए करी, ठीक है। अगर आप सीईटी और JEE के लिए कर रहे हो तो मतलब आपका बोर्ड थोड़ा बहुत हुआ है, लेकिन ऐसे बच्चे हैं मेरे पास, मुझे पता है कि जिन्होंने बिल्कुल कुछ भी नहीं किया सर, हंसते खेलते थे, मस्ती कर रहे थे, आज लग रहा है यार कुछ करना पड़ेगा अब। तो उन बच्चों को मैं कहूंगा कि आपकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, सिलेक्टेड चैप्टर्स करिए, पूरा सिलेबस अब आप नहीं कर सकते, ये बात मान लीजिए। जैसे कि मैथ्स में, मैथ्स में आप लॉजिक कर लीजिए, नौ मार्क मिल जाएंगे, मैट्रिसेस कर लीजिए, इजी है, छह मार्क मिल जाएंगे, एलपीपी कर लीजिए, चार मार्क मिल जाएंगे, तो देखो उन्नीस बीस मार्क्स यही हो गए। फिर उसके बाद सेकंड पार्ट में आप डिफरेंशिएशन नहीं करना चाहते हो लेकिन उसका थ्योरम कर लीजिए, इंटीग्रेशन नहीं करना चाहते हो उसके कुछ प्रूफ्स कर लीजिए, है ना। उसके अलावा पता है ना आपको प्रूफ्स जो पूछे जाते हैं बार बार, उसके अलावा आप बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन और प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन कर लीजिए, हाँ छोटे छोटे, तो यहाँ पे भी आप पंद्रह बीस मार्क्स निकाल लोगे, तो आप अस्सी में से चालीस मार्क्स निकाल लोगे, है ना, चालीस मार्क्स आ जाएंगे। और इसके अलावा अगर आप इंपॉर्टेंट थ्योरम्स, मतलब आखिरी दो साल के पीवाईक्यूज कर लेते हो, ये दो साल के पेपर्स की बात करो, मतलब पूरा पेपर करना है आपको दो साल का। अगर आपने पिछले दो साल का भी रिसेंट दो साल के पेपर्स कर लिए तेईस और बाईस के, आपको सिमिलर क्वेश्चंस और मिल जाएंगे, मतलब आप पचास मार्क्स आराम से अस्सी में से ला सकते हो। सेम आप फिजिक्स में, सेम आप केमिस्ट्री में कर सकते हो, राइट। अब सर इजी चैप्टर करना है, कहां से करूं? यार यूट्यूब पे बहुत वन शॉट्स है, देख लो, अब वन शॉट में हो जाता है। या आपने किसी कोचिंग में नोट्स होंगे आपके, उससे पढ़ लो, है ना। सर मैथ्स आपसे कर लूंगा, फिजिक्स केमिस्ट्री किससे करूं, बहुत है यार, सर्च कर लो, सब मिल जाएगा आपको, बस ढूंढने की थोड़ी सी जरूरत है। हाँ, लेकिन तीन तीन चार चार जगह से मत करना, एक जगह से करिए जिसको आपको समझता है। आपको लगता है यार मैथ्स दिनेश सर का बहुत अच्छा समझता है, दिनेश सर का कर लो। मैथ्स Ankush Sir का बहुत अच्छा लगता है, Ankush Sir का कर लो, राइट। आपके हिसाब से यार जो भी है हमारे लिए है ना, हमें बस फायदा होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसी बात है। तो आपको सिलेक्टेड चैप्टर्स करने हैं, पांच से छह चैप्टर्स करने, ज्यादा भी नहीं करने। हमें पता है पूरा सिलेबस कितना है, अब पूरा सिलेबस कितना है सर, सोलह चैप्टर्स। आप बड़े बड़े छोटे मोटे जैसे भी चैप्टर्स है, छह सात चैप्टर मैथ्स के करूंगा, कैसे करूंगा क्या करूंगा वो भी बताता हूं मैं थोड़ा आगे जाके, लेकिन आपको ये सिलेक्ट करना है। और इसके अलावा दो साल के पेपर्स पूरे पूरे करने हैं। दो साल के पेपर्स पूरे करने का फायदा यह है कि आपको समझ में आएगा कि कौन कौन से वो इंपॉर्टेंट प्रूफ्स है या डेरिवेशन है फिजिक्स में या रिएक्शन है जो बार बार पूछी जा रही है, चाहे वो कोई भी चैप्टर का हो, अब वो आपको करना है। अगर आप ऐसा करते हो ना, सिलेक्टेड चैप्टर्स प्लस दो साल के पेपर्स पूरे पूरे पेपर्स है ना, पूरे पेपर्स बोल रहा हूं मैं, चैप्टर्स के नहीं, पूरे पूरे पेपर्स, पेपर्स उठाओ, सॉल्व करो, रट्टा मारने की कोशिश करो। अगर थ्योरी है, अगर कुछ सॉल्व करने का है तो उसको अच्छे से सीख सीख के सॉल्व करो। अगर आप इतना करोगे तो आप आराम से सिक्सटी क्रॉस कर लोगे बच्चों। और फिर रिवाइज करना है, है ना, जो भी हमने किया उसको रिवाइज करना है, कैसे क्या मैं बताता हूँ धीरे धीरे। तो आपकी स्ट्रेटेजी क्लियर है। पहले तो आप अभी पेन पेपर लेके पांच पांच छह छह चैप्टर्स फिजिक्स के, मैथ्स के और केमिस्ट्री के निकालिए। वो कौन से है सर, कहाँ से निकालूं, क्या निकालूं, आप बता दो ना। मैथ्स के तो मैंने बता दिया आपको, अभी सुना ना आपने लिस्ट, है ना। वैसे फिजिक्स केमिस्ट्री के बहुत टीचर्स हैं, हाँ, बहुत सारे फ्रेंड्स हैं आपके जो बता देंगे, है ना, यस। फिर इसके अलावा सर ऐसे कुछ बच्चे जिनका आधा अधूरा पढ़ाई किया है, जिन्होंने सीईटी पे बहुत फोकस किया लेकिन थ्योरी बिल्कुल नहीं हुई है, या फिर सीईटी पे भी फोकस किया लेकिन ज्यादा नहीं किया, या जेईई मेंस में भी किया लेकिन आधा अधूरा किया है सर, ठीक है मुझे आता भी है नहीं भी आता है, जिनकी फिफ्टी फिफ्टी तैयारी हुई है और हमें सर एट्टी परसेंट तो लाना ही लाना है, है ना, हमें ज़्यादा नहीं लेकिन एट्टी परसेंट तो लाना ही लाना है, हम क्या करें। तो मैं आपको कहूँगा आप पहले, पहले यहाँ से पांच पेपर्स देखिए, है ना, यस, पांच साल के पेपर्स देखिए, है ना, यस, और उसमें फाइंड आउट करिए यार कि आपके वीक चैप्टर्स कौन से हैं। आपका तरीका उल्टा होना चाहिए, स्मार्ट तरीका, आप चैप्टर वाइज मत जाइए, इतने दिन भी नहीं है आपके पास। आपको क्या करना चाहिए, पांच साल के पेपर्स या दो तीन साल के पेपर्स पहले देखिए और देखिए कौन से वो बार बार क्वेश्चंस आ रहे हैं और आपसे नहीं हो पा रहे, कौन से वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप नहीं कर पा रहे हो। अब बार बार क्वेश्चंस कौन से हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से हैं वो जो आपको तकलीफ दे रहे हैं, ठीक है। आप ये पता कर लोगे तो आपको, है ना, ये समझ जाएगा कि कौन से वो वीक चैप्टर्स है जो वेटेड भी है, ज्यादा वेटेज भी रखते हैं और जो आपका नहीं हुआ है। तो आपको ये पता करना पड़ेगा। अगर आपने पांच साल के पेपर्स ठीक से कर लिए ना बेटा, ज्यादा कुछ नहीं, अगर आपने पांच साल के पेपर्स ठीक से कर लिए, उसमें थ्योरी के क्वेश्चन जो है बार बार देख लिए, पढ़ लिए, लर्न कर लिए, हाँ चार पांच साल है ना, पांच साल भी ज्यादा हो गया वैसे तो, चार साल तीन साल भी, तो अगर आपने कर लिया और उसको रिवाइज करते गए अगर आप, ठीक है, तो आपका आराम से एट्टी परसेंट आ जाएगा बच्चों, पक्का आ जाएगा। पांच साल के पेपर्स में एट्टी परसेंट आता है, ये बात मान लो, पाँच साल के पेपर्स अच्छे से करो तो 80% क्रॉस होता है, चाहे फिजिक्स हो, चाहे केमिस्ट्री हो, चाहे मैथ्स हो, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, राइट। ये बोर्ड्स का रूल ही है, ओके, पक्का। तो ये आपकी स्ट्रेटेजी होनी चाहिए। आप ज़्यादा दिमाग मत लगाइए ना, इतने इधर उधर बहुत स्ट्रेटेजीज मत देखिए, इसी को कवर करना है आपको। और कुछ बच्चे जिन्होंने यार फोकस तरीके से JEE मेंस किया, फोकस तरीके से सीईटी किया, तो उनको काफ़ी कुछ आता है। सिर्फ थ्योरी थ्योरी छुट्टी है सर, या सिर्फ लिखना कैसे है पता नहीं है सर, या ऑलमोस्ट सब पता है सर, अब बस हम रेडी है, हमें 90% क्रॉस करना है, राइट। यस, तो बच्चों आपके लिए यही है कि आप बढ़िया पीवाईक्यूज सॉल्व करिए, प्रीवियस पेपर सॉल्व करिए, कुछ मॉक टेस्ट अपने कॉलेज के, दूसरे कॉलेज के, अच्छे अच्छे जो सीनियर कॉलेजेस है वहाँ के, ओके, ये सब दीजिए और रिवाइज करते रहिए। ऐसा करने से आपकी मिस्टेक्स कम होगी, आपका और अच्छा इंप्रूवमेंट होता जाएगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और हमको 90% के ऊपर जाने में हेल्प करेगा। तो बच्चों मैं जानना चाहूंगा कि आप कौन से कैटेगरी से बिलोंग करते हो, तो मुझे कमेंट करके बताना एबीसी, <coughs> ताकि मैं ज्यादा कैटेगरी के बच्चे मेरे कौन से मुझे पता चलेगा, है ना, एबीसी में से कौन सी कैटेगरी में आप बिलोंग कर रहे हो, ठीक है। तो I am sure आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या-क्या करना चाहिए आपको, है ना, कौन सी कैटेगरी में आप हो ये फाइंड आउट करो और अकॉर्डिंगली काम करो। सर ये तो ठीक है, क्या-क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए सर ये बता दो। मैं जब पढ़ता था मैं क्या करता था, है ना, मैं बता दूं। मैं अपने दिन को आज भी 3 हिस्सों में बांट देता हूं। सुबह का टाइम मतलब before lunch, okay, before lunch वाला टाइम जो भी है 4 घंटे यहाँ पे होते मेरे पास, ओके, या लंच पे यूजुअली बारह साढ़े बारह बजे लेता हूँ, कोई 2 बजे लेता हो तो वो ना अकॉर्डिंगली 4 घंटे सुबह के, तो मॉर्निंग टाइम। फिर आफ्टरनून टाइम अगेन 3-4 घंटे यहाँ होते हैं, ओके, और इवनिंग टाइम अगेन 3-4 घंटे। आपको 10 से 12 घंटे पढ़ाई करने हैं। यस बच्चों, इससे कम तो चलेगा ही नहीं। अब अब आपको तैयारी करनी है भाई, आखिरी 20-25 दिन बचे हैं, बहुत क्रूशियल टाइम है, बहुत ज़्यादा क्रूशियल टाइम, और ये ट्वेल्थ का रिजल्ट बहुत इंपॉर्टेंट है यार, सच में, हर कोई कहता भी है और है भी, ठीक है। तो आपको ये 4 4 4 हाँ, ऐसे 12 घंटों का अपना बढ़िया शेड्यूल बनाना है। मैं नहीं कह रहा तीनों सब्जेक्ट्स करने हैं आपको। आपको अगर मैं कहूँ <clears throat> एक आपने फिजिक्स किया, दूसरा आपने मैथ्स किया, ओके, तीसरा रिवीजन के लिए। यस बच्चों, ना रिवीजन करो या पीवाईक्यूज करो, ठीक है, यस, ऐसा तीनों सब्जेक्ट्स नहीं करना है और ब्रेक ले लेके करना है, ठीक है, यस। अब ये एक दिन फिजिक्स एक दिन मैथ्स, ऐसे दो हुए कॉम्बिनेशन, फिर अगले दिन आप मैथ्स और केमिस्ट्री कर सकते हो, ऐसा अपने हिसाब से कॉम्बिनेशंस बनाओ। और जब आप 4 घंटा एक सब्जेक्ट पढ़ते हो तो आपका बहुत बड़ा पार्ट कंप्लीट होता है, मतलब एक चैप्टर आप पूरा कंप्लीट कर सकते हो, करना ही है चाहे कितना ही बड़ा हो। चैप्टर करना मतलब बहुत डिटेल में जाना नहीं है, उसमें कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना, क्या क्या मुझे करना चाहिए, बस यही सब करना है। अगर आप चाहते हो मैथ्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बता दो सर, तो यार कमेंट में बता देना। बहुत कमेंट अगर मुझे मिले तो मैं, है ना, मैथ्स के हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डालते रहूंगा। अब पूरा पूरा सॉल्व कराना मेरे लिए डिफिकल्ट है, आपको दिख ही रहा है, लेकिन कोई बात नहीं है ना कि मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से ये तो बता ही सकता हूँ आपको, ठीक है, ओके। तो ये हो सकता है। तो आप ऐसा स्केड्यूल बनाइए और 6-7 दिन का बना लीजिए, ठीक है, अगर किसी को लगता है मैं तीनों सब्जेक्ट करूँ तो ठीक है, लेकिन मुझे लगता है रिवीजन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। रिवीजन मतलब पीवाईक्यू सॉल्व करना, है ना। रिवीजन मतलब जो भी आपने किए हैं उसके पीवाईक्यूज अटेम्प्ट करना, ठीक है। तो ये इस तरह आपका अप्रोच चलना चाहिए। सर ये चार घंटे कैसे पढ़ाई करूंगा मैं, क्या करूंगा? अज्यूम करता हूं कि मैं इलेक्ट्रोस्टैटिक्स पढ़ना चाहता हूं यहाँ पे, तो आप गए वन शॉट देखा, वन शॉट ही आपका दो ढाई घंटा ले लेता है बहुत बार, है ना। तो उसको वन पॉइंट फाइव स्पीड में देखा, थोड़ा टाइम बचाया अपना, डेढ़ घंटे दो पौने दो घंटे में खत्म किया। फिर उसके ऊपर कौन कौन से इंपॉर्टेंट, क्योंकि अब फील आ गया ना पूरा पूरा, अगर मेरा नहीं हुआ होता तो वो तो, अगर मेरा पहले से हुआ नहीं है तो अब फील आ गया मेरे को कि क्या होना चाहिए उस चैप्टर में, क्या क्या करना चाहिए, कहाँ से देखूँ सर वन शॉट। यार किसी भी एक टीचर को फॉलो कर लो ना, बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स है ना, बहुत प्यारे प्यारे टीचर्स है आपके पास, ओके। या आपने जो कोचिंग लगाई थी वहाँ के नोट्स से देख सकते हो। फिर उसके बाद में जैसे आपने तीन घंटे दो घंटे में वो दो घंटे में मैक्सिमम वन शॉट देख लिया, अब उसके कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो बोर्ड के लिए आते हैं उनको सॉल्व कर लो फटाफट फटाफट। वहीं पे डेरिवेशंस है क्या, पहले डेरिवेशंस, न्यूमेरिकल्स है क्या, दूसरे नंबर पे न्यूमेरिकल्स, और थर्ड नंबर पे वो कौन से है ना थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। अब थ्योरेटिकल क्वेश्चन को पूरा रटना नहीं है, दो बार तीन बार पढ़ना है और छोड़ देना है, है ना, क्योंकि वो है ना रटने वाला काम हम थोड़ा और आगे लेके जा सकते हैं, फिजिक्स के लिए तो लेके जा सकते हैं, छह दिन का गैप है, ओके, समझे। वैसे केमिस्ट्री में अगर आप अल्डिहाइड कीटोन कर रहे हो तो रिएक्शंस पहले, क्योंकि बार बार रिएक्शंस पूछी जाती है। ऐसे अमाइंस कर रहे हो तो रिएक्शंस कौन से हैं, या कौन सी प्रॉपर्टीज है, कौन से प्रिपरेशन है, ये वो जो भी है, इस तरह की कुछ कुछ चीजें आपको है ना आगे बढ़ानी है, ठीक है। मैथ्स में अगर कर रहे हो तो अगेन मैथ्स में डेरिवेशन है क्या वहाँ पे, मतलब प्रूफ्स है क्या वहाँ पे, थ्योरम्स है क्या वहाँ पे, वो देखना है, ठीक है, क्योंकि थ्योरम्स और प्रूफ्स काफी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। फिर छोटे छोटे एग्जाम्पल्स, बड़े बड़े एग्जाम्पल्स धीरे धीरे ऐसे करना है। तो आपको एक बार में एक चैप्टर लेके ही जाना है, तो एक दिन का स्केड्यूल एक रात पहले ही बना देना है कि कल सुबह मैं ये करूंगा फिजिक्स में, केमिस्ट्री मैथ्स में ये करूंगा और शाम में रिवीजन ये ये करने वाला हूँ। ऐसे आपको अपना स्केड्यूल आगे लेके जाना है बढ़िया तरीके से, बहुत अच्छा कर सकते हो। मन में होना चाहिए भाई कि करके दिखाना है। बोलते हैं ना, जहां चाहा वहां रहा, where there is will there is a way. भाई साहब अभी भी हो सकता है, अभी भी हो सकता है, यस, हाँ, अगर आप करना चाहो तो, अगर आपका मन हो तो। आज भी अगर सोचो आप तो आप आराम से बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो, बहुत बढ़िया स्कोर ला सकते हो, है ना भाई। कोई नहीं रोक सकता आपको, कोई नहीं रोक सकता, सच बता रहा हूँ, ओके। और हाँ, बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे सर ये क्या हो गया, है ना। यस, मैंने महा रिवीजन सीरीज के सेशंस इसीलिए नहीं ले पा रहा हूँ। संडे को, मतलब गए दो तीन दिन पहले, आ, मेरा बाइक स्लिप हो गया, स्किड हो गया और यहाँ मेरा फ्रैक्चर हो गया है ना। कॉलर बोन होता है ना यहाँ पे, राइट, ये जो बोन है यहाँ पे आप हाथ लगा के देख सकते हो, यहाँ पे ज्वाइन होता है कॉलर की तरह, तो कॉलर बोन मेरा क्रैक हो गया है ना। तो यस, फ्रैक्चर हो गया, हेयर लाइन नहीं, अच्छा सा फ्रैक्चर हो गया, क्योंकि मेरी बाइक बहुत हेवी थी, बुलेट है। तो फ्रैक्चर होने के कारण किसी डॉक्टर ने सर्जरी कहा, किसी डॉक्टर ने कहा कि ये, ये लगा के रखना है ब्रेस, एक महीने का अब आपको राइट हैंड रेस्ट पे रखना पड़ेगा। तो यस, इसी कारण मैं महा रिवीजन के लाइव सेशंस नहीं ले पाया हाँ पिछले दो तीन दिनों के। लेकिन बच्चों कोई चिंता नहीं, आपको अपनी पढ़ाई जारी रखनी है, मैं आपके साथ आखिर तक हूँ। बोर्ड्स में भी आप रहूंगा हमेशा और सीईटी में भी रहूंगा आपके साथ हमेशा। तो कैसे, देखिए आपको बोर्ड्स अगर अभी भी मेरे साथ करना हो, वैसे आप है ना दिनेश सर बहुत अच्छा ऑप्शन है, आप देख सकते हो, बहुत बढ़िया तरीके से आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट अगर आपको लगता है कि मेरे सेशंस आपको देखने ही है तो यार मैंने लास्ट ईयर सारे वन शॉट्स लिए थे, सेम है, बहुत अच्छे क्वालिटी के लेक्चर्स है, बहुत बढ़िया लेक्चर्स है, वो लिंक मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ, है ना। यस, आपको वन शॉट सेशंस पूरे पूरे मिल जाएंगे। सारे इंपॉर्टेंट थ्योरम्स मैंने पूरे वीडियो के फॉर्म में लिए थे बोर्ड पर पूरे ठीक से, राइट। तो उसकी भी लिंक मैं यहाँ शेयर कर दूंगा, कम्युनिटी पे भी डालने वाला हूँ मैं, यहाँ पे भी डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, राइट, आप देख सकते हो। उसके अलावा सारे mind maps, notes mind map जो सीईटी के लिए भी काम आएंगे वो भी डाल दूंगा मैं। फिर उसके बाद में ये सारे नोट्स जो है, ये सारा एक कोर्स में बनाया मैंने, फ्री कोर्स में, जो अपने GanitAnk ऐप पर मिल जाएगा, राइट। या फिर और उसके बाद में बाकी सब्जेक्ट्स के भी पीवाईक्यूज विद सॉल्यूशंस, ये सारी चीजें मैं आपको दे रहा हूँ, आप आराम से कर सकते हो। मेरा MahaRevision 2.0 तो यार यहाँ हॉल्ट हो जा रहा है। अब पिछले दो दिन से बहुत सारे बच्चों ने मैसेज भी किया, सर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस नहीं आया, इसी कारण नहीं आया बच्चों, है ना, बताना रह गया क्योंकि मैं हॉस्पिटल में था पिछले दो तीन दिनों से, हाँ इसीलिए। तो I am sure आपको समझ आ रहा होगा कि आप, आप मैथ्स अभी भी मुझसे अच्छे से कर सकते हो using all of the links, ठीक है ना, पक्का। और यही नहीं रुक रहा मैं, आपके लिए कुछ तो बड़ा करने जा रहा हूं और कर रहा हूं। वैसे कर रहा था, है ना, कुछ अच्छा होने वाला था और अभी भी होगा, ठीक है। कहते हैं ना जो भी होता है अच्छे के लिए होता है, है ना। चलिए ये भी हुआ है, कुछ अच्छा होगा, हम कुछ अच्छा करके दिखाएंगे अगर नहीं हुआ तो, ठीक है ना। तो बच्चों कुछ तो आपके लिए आने वाला है जल्द ही, कुछ तो आपके लिए आने वाला है बहुत बहुत जल्दी। वेट करते रहिए। MHTCET 2024 को लेकर है, धमाका करने वाला हूं मैं थोड़े दिनों में, ओके। तो I am sure आप एक्साइटेड होंगे, एक्साइटेड रहिए, है ना। और अगले 25 दिन को बहुत फ्रूटफुली बोर्ड्स के लिए यूज करना स्टार्ट कर दीजिए। कुछ बच्चे होंगे जो अभी भी सीईटी कर रहे होंगे, करिए, क्योंकि सिलेबस सेम है भाई। अगर आप सीईटी अच्छा करते हो तो आपका बोर्ड्स अच्छा होता है, अगर आप बोर्ड्स अच्छा करते हो तो सीईटी अच्छा होता है। बस थोड़ा थ्योरी का है तो थोड़ा थ्योरी भी स्टार्ट कर दीजिए। अब और डिले मत करिए कि सर और थोड़े दिन बात करूंगा, नहीं, मुझे लगता है अब ये हो गया टाइम। अगले 20-25 दिन हमको बोर्ड्स को प्रायोरिटी देना चाहिए। और जो बच्चे Repeaters है वो तो अपना जारी रखते रहेंगे, है ना। सर हमारे लिए स्ट्रेटेजी आएगी, आपको बताता हूँ कि आप क्या कर सकते हैं सीईटी में और मचाने के लिए। चलिए आज के लिए इतना ही। ऑल द बेस्ट, बहुत अच्छा करिए और अच्छा करके दिखाइएगा। Thank you and take care.